हेलो स्टूडेंट, नमस्कार। मैं doctor Shyam Kishore Patel, assistant professor, school of agriculture, ITM university में। मैं आप लोगों को बीएससी एजी प्रोग्राम में, जैसे कि आप लोग फिफ्थ सेमेस्टर में हैं थर्ड ईयर के, मैं आप लोगों को प्लांट पैथोलॉजी सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ। और इसमें जो कोर्स नंबर है P P three double one और course title diseases of field and horticultural crop and their management first, जिसमें कि हम केवल फील्ड क्रॉप का डिसीज पढ़ेंगे। आज हम यूनिट नंबर वन का Diseases of Sorghum पढ़ेंगे, जो कि लेक्चर नंबर सिक्स के अंदर आता है और ये लेक्चर नंबर सिक्स का पार्ट टू है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को आज के लेक्चर का आउटलाइन दे देता हूँ कि आज हम पढ़ेंगे क्या-क्या। तो पहला इंट्रोडक्शन टू सोरगम डिसीजेज, ये मैं पिछले वीडियो लेक्चर में भी आपको बता दे चुका हूँ कि इंट्रोडक्शन टू सोरगम डिसीजेज आज फिर से ब्रीफ कर दूंगा। Then what are the different objective of the today lecture, आज के लेक्चर का क्या-क्या ऑब्जेक्टिव है उसके बारे में मैं बताऊंगा। उसके बाद economic importance of the today lecture, आज की डिसीज जो हम सेलेक्ट किए हैं आज पढ़ने के लिए, तो उसका इकोनॉमिक इम्पोर्टेंट, इम्पोर्टेंट क्या है तो उसके बारे में मैं बताऊंगा। Then आज हम सोरगम का दो डिसीज पढ़ेंगे, पहला डाउनी मिल्ड्यू और दूसरा Striga. ये बहुत इंपॉर्टेंट डिसीज है सोरगम की, लगभग पंद्रह से बीस परसेंट जो सोरगम की क्रॉप का जो नुकसान होता है इन्हीं डाउनी मिल्ड्यू और Striga के द्वारा होता है। ये डिसीज कंप्लीट करने के बाद मैं आप लोगों को एक एक्सरसाइज दूंगा। इसके बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आज के, आज के लेक्चर का, अ, लर्निंग आउटकम क्या है, क्या-क्या सीखा हमने। Then, uh, what are the different research scope of the today lecture, आज के लेक्चर में हम क्या-क्या रिसर्च कर सकते हैं उसके बारे में मैं बताऊंगा। Then last में मैं रेफरेंस बताऊंगा कि कहाँ कहाँ से मैंने मटेरियल इकट्ठा करके आप लोगों के लिए लेक्चर या पीपीटी फॉर्म में तैयार किया है। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन टू सोरगम डिसीजेज। तो जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ, सोरगम एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट, अ, सीरियल क्रॉप है। ये मोस्टली ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल कंट्री में उगती है। चूँकि सोरगम को उगाने के लिए पानी की ज़रूरत कम होती है, इसलिए म-, ये ड्रा-, ड्राउट कंडीशन में भी ये उग सकती है। इसलिए हम इसको कई बार हम कैमल क्रॉप भी कहते हैं बाजरा के साथ। चूँकि ये जो सोरगम है ये कम पानी में उगता है, इसलिए इस पे डिसीज और पेस्ट लगने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। मोस्टली हम सोरगम को खरीफ सीजन में उगाते हैं, बट कभी-कभी हम सोरगम को रबी सीजन में भी उगा सकते हैं। तो सोरगम में हमने बहुत सारे डिसीज पढ़ लिया, जैसा कि हमने रस्ट पढ़ लिया, विल्ट पढ़ लिया, हेड स्मट, कर्नल, अ, स्मट, ये सारा डिसीज हमने पढ़ लिया। आज हम दो डिसीज पढ़ेंगे, पहला, अ, डाउनी मिल्ड्यू और दूसरा Striga. ये बहुत इंपॉर्टेंट डिसीज है सोरगम में, ठीक है।
Then what are the different objective of the today lecture, इसमें मैं आपको बताऊंगा कि to study the various disease of sorghum. इसमें सोरगम का आज हम दो डिसीज पढ़ेंगे, डाउनी मिल्डू और Striga. Then detection and identification of the pathogen, uh, how we detect and identify these pathogen in the field condition in the host. इसमें ए, कौन सा रोग कारक है जिनके द्वारा पौधों में रोग उत्पन्न हो रहा है फील्ड में, उसके बारे में बताऊंगा। और फील्ड में हम इन रोग कारक को कैसे पहचान सकते हैं on the basis of symptom, कि ये सिम्टम देख के बता दें कि ये रोग है लगा हुआ है सोरगम क्रॉप में, तो इसके बारे में मैं आज बताऊंगा। Then to study study the disease cycle, इसमें मैं बताऊंगा कि प्राइमरी सोर्स ऑफ इनोकुलम क्या है, जो पहली बार जो पौधों में रोग लगता है वो किसके कारण होता है। Then secondary source of inoculum क्या है, सेकेंडरी मतलब ये रोग पहले लगने के बाद ये फैलता कैसे उसके बारे में। Then how these pathogen completed their disease cycle in the host, ये पैथोजन होस्ट में कैसे अपना डिसीज साइकिल कंप्लीट कर रहा है, ये मैं आप लोगों को बताऊंगा। इसके बाद लास्ट में to study the management of various diseases, इसमें मैं बताऊंगा कि कैसे हम इन रोग की रोकथाम कर सकते हैं फील्ड में, उसके बारे में बताऊंगा। उसमें cultural practice, resistant variety, biological control, chemical control, ये सब के बारे में मैं आज बताऊंगा। Then what are the economic importance of the today lecture. So जैसे मैंने बताया सोरगम एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्रॉप है, मोस्टली ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल कंट्री में ज़्यादा लगती है, तो इसलिए वहाँ के इकोनॉमी में मेजर सपोर्ट करती है। यदि इस सोरगम में एक ही क्रॉप में डिसीज लग जाती है जो कि वायरस के द्वारा, बैक्टीरिया के द्वारा, निमेटोड या फिर फंगस के द्वारा लगती हैं, तो यदि रोग लग जाता है तो सोरगम की क्रॉप को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचता है, फार्मर को यील्ड कम मिलता। यदि फार्मर अपने फील्ड में सोरगम का जो रोग हैं उनको कंट्रोल कर लेते हैं तो फार्मर को ज़्यादा यील्ड मिलता है, क्योंकि फार्मर को जब ज़्यादा यील्ड मिलेगा तो वो बाज़ार में बेचकर वो ज़्यादा पैसा प्राप्त कर सकते हैं, जिससे कि उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो रहता है वो बढ़ता है। तो ये आज के लेक्चर का इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस है। Then first disease आज हम जो पढ़ेंगे वो है डाउनी मिल्डू। तो डाउनी मिल्डू ऑफ सोरगम को हम लीफ श्रेडिंग डिसीज भी कहते हैं। तो डाउनी मिल्डू ऑफ सोरगम जो होती है वो पेरोनोस्क्लेरोस्पोरा सोरगाई के द्वारा होती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट डिसीज है। लगभग 20 से 25 परसेंट जो सोरगम की क्रॉप का नुकसान होता है वो डाउनी मिल्डू डिसीज के, के द्वारा ही होता है। In in economic importance economic importance में डिसीज मोस्टली सदर्न इंडिया में ज़्यादा अटैक करती है, ज़्यादा नुकसान पहुंचाता ही पहुंचाती है as compare to northern India and central India. Disease is severe in delta region of the Andhra Pradesh where cool humid condition prevail. इसका मतलब है कि मोस्टली ये डिसीज है जो आंध्र प्रदेश के डेल्टा रीजन में रहती है, जहाँ पे कूल ह्यूमिड कंडीशन ज़्यादा होती है। कभी कभी ये डिसीज महाराष्ट्र में भी ज़्यादा मात्रा में लग जाती है और लगभग जैसा मैंने बताया कि 20 से 25 परसेंट जो सोरगम की क्रॉप का जो नुकसान होता है सदर्न इंडिया में, वो इसी डिसीज़ की वजह से होता है। Then what इनका लक्षण क्या क्या है डिसीज़ का? तो डिसीज़ में जैसा कि आपको नाम से ही पता चल रहा है, डाउनी मिल्डू। तो डाउनी मिल्डू का जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट सिम्टम रहता है उसमें कि पत्ती के लोअर सरफेस पे वाइट कलर या ग्रेस कलर का पाउडरी मास्क की डाउनी मिल्डू पे जमा हो जाती है। और जब ये डिसीज सीवियर कंडीशन में आती है तो ये downy growth upper surface of leaf, leaf की ऊपरी सतह पे, यहाँ तक कि स्टेम और फ्लावरिंग पार्ट में भी आ जाती है। The first few leaves that show symptoms are only partially infected with green or yellow coloration of the infected portion. तो जो पहली पत्ती होती है उनमें केवल थोड़ा थोड़ा ये ग्रीन और येलो पैचेज का डिस्कलरेशन दिखता है इन्फेक्टेड पोर्शन में। जब बहुत ज़्यादा डाउनी वाइटिश ग्रोथ हम लोअर सरफेस, पत्ती की लोअर सरफेस पे हम देख सकते हैं। और जो इसमें जो डाउनी ग्रोथ होता है वो यदि बहुत अधिक मात्रा में है तो वो पत्ती की ऊपरी सरफेस में भी आ जाता है। जैसे जैसे प्लांट ग्रो ग्रो होता है, प्लांट की हाइट बढ़ती है और तो उसमें वाइट कलर का स्ट्रिक दिखता है, जैसा कि आपको पहले फोटोग्राफ में दिख रहा होगा कि उसमें white streak of the leaf, मतलब लीफ में वाइट कलर का स्ट्रिक दिख रहा है जो कि डाउनी मिल्डू पैथोजन के द्वारा हो रहा है, जो पेरोनोस्पोरा सोरगाई के द्वारा हो रहा है। Then इसके बाद जो इसके टिश्यू होता है स्ट्रीक में, वो उसमें श्रेडिंग होने लग जाते हैं। श्रेडिंग का मतलब होता है कि उससे जो बीच का जो टिश्यू रहता है वो झड़ने लग जाता है। बट बट जो उसका इंटरवीनल और इंटरकलरी जो होते हैं वो लगी रहती हैं, बट बीच का जो टिश्यू का पोर्शन होता है पत्ती का वो झड़ जाता है, जैसा कि आपको तीसरे फोटोग्राफ में बड़ी आसानी से दिख रहा होगा। इस कंडीशन को हम लीफ श्रेडिंग कहते हैं। Then tissue then turn brown in colour. इसके बाद जो टिश्यू रहता है वो ब्राउन कलर का हो जाता है इन्फेक्टेड लीफ का। उसमें हम बहुत सारा ऊस्पोर हम बड़ी आसानी से देख सकते हैं श्रेडेड लीफ में, श्रेडेड लीफ में। और जो अफेक्टेड पार्ट होता है वो, वो प्लांट होता है वो स्टंटेड हो जाता है, स्टेराइल हो जाता है, मतलब पौधा छोटा रह जाता है और उस पर ग्रेन नहीं लगते, स्टेराइल रहता है।
In the standing crop healthy plant are infected due to second secondary infection by sporangia. जो खड़ी हुई क्रॉप होती है उनमें जो सेकेंडरी इन्फेक्शन होता है वो स्पोरेंजिया के द्वारा होता है। तो ये मोस्ट इम्पोर्टेंट सिम्टम है ये डाउनी मिल्ड्यू ऑफ सोरगम का। इसमें आपको दो चीज़ें याद रखनी है। इसमें जो डाउनी वाइटिश ग्रोथ होती है पत्ती की लोअर सरफेस में होती है, इसके बाद पत्ती की अपर सरफेस में भी हो जाती है। इसके अलावा जब सीवियर कंडीशन में आता है तो उस पर वाइट स्टिक हम बड़ी आसानी से अपर सरफेस ऑफ लीफ में दे सक देख सकते हैं। और इसके बाद लीफ श्रेडिंग सिम्टम भी मोस्ट कॉमन रहता है डाउनी मिल्ड्यू ऑफ सोरगम का। तो ये मोस्ट इम्पोर्टेंट सिम्टम है, तो आप लोग याद रखना। Then in pathogen biology और पैथोजन कैरेक्टरिस्टिक, ये पेरोनोस्पोरा जो सोरगा पैथोजन होता है पेरोनोस्पोरा सोरगाई, ये सिस्टमिक होता है और यंग पत्ती में यंग होस्ट प्लांट में इंटरसेलुलर नॉन सेप्टेड माइसिलियम बनाता है। ये ऑब्लिगेट पैरासाइट होता है। स्पोरेंजियो फोर जो होता है वो स्टोमेटा से इमर्ज होता है, या तो सिंगल रहता है या क्लस्टर के रूप में रहते हैं। उसमें डाइकॉटोनेशनल ब्रांच हम बड़ी आसानी से देख सक देख सकते हैं। और स्पोरेंजियो फोर में स्ट्रिगमाटा बनता है जिसमें स्पोरेंजियो स्पोर लगा रहता है, स्पोरेंजिया लगा रहता है। प्रत्येक स्ट्रिगमाटा जो होता है वो सिंगल होता है, हाइलिन होता है, ग्लोबोज होता है, थिन वाल्ड और नॉन पेपिलेट स्पोरेंजिया उसमें बनता है, जो उससे डायरेक्ट जर्मिनेट होकर जर्मिनेटिव बनाता है और जूस्पोर बनाता है। उस पर वो जो पैरेलल बैंड के समान बड़े आसानी से आप लोगों को लीफ की लीफ में दिख जाते हैं। और जो स्पोर होता है वो थ्री थ्री बाल्ड वाला होता है और थिक बाल्ड होती है, वो गोल्डन येलो कलर का होता है उस स्पोर। यही उस स्पोर जो होता है वो रेस्टिंग स्पोर का कार्य करता है और ऑफ सीजन में इसी के द्वारा जो पैथोजन होता है वो लंबे समय तक सर्वाइव करता है। Then जो डिसीज साइकिल होती है तो डिसीज साइकिल में जो इसका प्राइमरी इन्फेक्शन होता है वो by means of the oospore के द्वारा होता है, जो कि सॉइल में में लंबे समय तक सर्वाइव करता है ऑफ सीजन में। जैसे ही फेवरेबल कंडीशन आ, आ जाती है यही उस पर जर्मिनेट होता है और नया फंगस बनाता है और यही नया फंगस पौधे को इन्फेक्ट करता है। इसके द्वारा सिस्टमिक इन्फेक्शन होता है। सिस्टमिक इन्फेक्शन का मतलब होता है कि यदि पैथोजन किसी एक जगह पे लग गया है तो पूरे पूरे पौधे को इन्फेक्ट कर देता है, इसको हम सिस्टमिक कहते हैं। जबकि लोकल इन्फेक्शन में पैथोजन जहाँ पे लगता है वहीं का टिश्यू डैमेज होता है, वहीं पे भी वहीं पे सिम्टम आते हैं। Then जो स्पोर होता है वो सॉइल में बहुत लंबे समय तक सर्वाइव करता है।
क्योंकि ये सीड में भी में सिस्टमिक इन्फेक्शन हो जाता है तो सीड भी as a source of inoculum कार्य करते हैं यदि इन्फेक्टेड सीड है तो। और जिसका जो सेकेंडरी स्प्रेड होता है by means of air spore sporangia के द्वारा होता है। क्योंकि इसका जो secondary spread air borne sporangia के द्वारा होता है तो बहुत कम समय में ही लगभग पूरी क्रॉप को इन्फेक्ट कर लेता है। देन इसकी फेवरेबल कंडीशन में यदि जो मैक्सिमम स्पोरुलेशन होता है, जब हंड्रेड परसेंट ह्यूमिडिटी होती है उस टाइम पे मैक्सिमम स्पोरुलेशन होता है और ऑप्टिमम टेम्परेचर जो होता है वो 21 से डिग्री सेंटीग्रेड यदि टेम्परेचर हो तो उस टाइम पे डिसीज बहुत ज़्यादा लगती है। उस टाइम पे यदि हल्की सी ड्रिजलिंग हो जा रही है, बारिश बारिश हो जा रही है और उस, उसी के साथ कूल वेदर होता है तो हाईली फेवरेबल होता है इस डिसीज़ को डेवलप लगने के लिए सोरगम के पौधे में। देन इन मैनेजमेंट पार्ट में यदि हम अफेक्टेड प्लांट को हम रिमूव कर देते हैं, डिस्ट्रॉय कर देते हैं, जला देते हैं और उस स्पोर फॉर्मेशन उस स्पोर लगने से पहले, तो इससे इनोकुलम का पोटे इनोकुलम पोटेशियम जो होता है वो कम हो जाता है, इनोकुलम लोड कम हो जाता है, इससे डिसीज बहुत कम लगती है और निग्लिजिबल होती है। यदि हम दूसरी पल्स और ऑयल सीड के द्वारा क्रॉप क्रॉप रोटेशन अपनाते हैं तब भी ये डिसीज कंट्रोल हो जाती है। यदि हम रेजिस्टेंट और टॉलरेंट वैरायटी ग्रो करते हैं जैसे कि C S H two, C S V five, S P V one zero one, one sixty five and one ninety, जो ये टॉलरेंट वैरायटी हैं, यदि हम इनको ग्रो करते हैं तो ये डिसीज़ नहीं लगती है। यदि हम मेटालेक्जिल या Apron thirty five H D at the rate of four gram per K G इसके से हम सीड ट्रीटमेंट कर देते हैं तब भी ये डिसीज नहीं लगती है। इसके अलावा हम मेटालेक्जिल जिसको कि हम रिडोमिल एम जेट एम जेट कहते हैं, यदि हम at the rate of point two percent spray कर देते हैं फील्ड में तब भी ये डिसीज नहीं लगती है। इसके अलावा हम mancozeb at the rate of point two five percent भी स्प्रे कर सकते हैं। देन दूसरा डिसीज आता है phanerogamic parasite that is Striga. Striga को हम भी विच वीड भी कहते हैं। ये फेनोरोगेमिक पैरासाइट के अंदर आता है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ फेनोरोगेमिक पैरासाइट होते क्या हैं। फेनोरोगेमिक पैरासाइट ऐसे एंजियोस्पर्मिक प्लांट होते हैं जो सीड बनाते हैं और ये दूसरे पौधों पे आश्रित होते हैं फॉर शेल्टर एंड न्यूट्रिशन, अपने रहने के लिए और न्यूट्रिशन के लिए। क्योंकि बहुत सारा जो फेनोरोगेमिक पैरासाइट होता है उसमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है, वो अपना भोजन नहीं बना नहीं बनाता है। तो ये फेनोरोगेमिक पैरासाइट होते हैं और ये फेनोरोगेमिक पैरासाइट Striga एक फेनोरोगेमिक पैरासाइट होता है, ये रूट पैरासाइट होता है। तो फेनोरोगेमिक पैरासाइट दो टाइप के रहते हैं, रूट पैरासाइट और स्टेम पैरासाइट। फर्दर हम स्टेम और रूट पैरासाइट को दो भागों में बांट सकते हैं, partial stem parasite and total stem parasite, then partial root parasite और टोटल रूट पैरासाइट। जो पार्शियल रूट पैरासाइट होते तो सबसे पहले रूट पैरासाइट और स्टेम पैरासाइट होता क्या है।
तो जो ऐसे एंजियो एंजियोस्पर्मिक प्लांट जो रूट में पैरासिटाइज रहते हैं, वहाँ से न्यूट्रिशन सक करते हैं, तो उनको हम रूट पैरासाइट कैसे कह, कहते हैं। और ऐसे एंजियोस्पर्मिक प्लांट जो स्टेम में रहते हैं उनको हम स्टेम पैरासाइट कहते हैं। वहाँ स्टेम से ही अपना भोजन प्राप्त करते हैं, वहाँ पे शेल्टर बनाते हैं, अपना रहने का ठिकाना बनाते हैं। इसके अलावा फिर स्टेम एंड रूट पैरासाइट के बाद partial stem and total stem parasite. तो पार्शियल का मतलब होता है कि जो एंजियोस्पर्मिक प्लांट है, फेनोरोगैमिक पैरासाइट है, वो पार्शियली रूप से दूसरे पौधों पे आश्रित होता है, कंप्लीट नहीं होता है। बट कंप्लीट स्टेम पैरासाइट में ऐसा एंजियोस्पर्मिक प्लांट जो टोटली दूसरे पौधे पे आश्रित होता है उसको हम कंप्लीट स्टेम पैरासाइट कहते हैं। इसी के जैसा रूट का भी क्लासिफिकेशन होता है। इसके अलावा आपको इसमें एग्जाम्पल याद करने की ज़रूरत है। तो एग्जाम्पल में जो कंप्लीट स्टेम पैरासाइट है उसका एग्जाम्पल कस्कुटा होता है। Then जो पार्शियल स्टेम पैरासाइट होता है उसका एग्जाम्पल लोरेंथस होता है। इसके अलावा जो कंप्लीट रूट पैरासाइट होता है वो ओरोबंची होता है। और जो पार्शियल रूट पैरासाइट होता है वो Striga होता है, जिसको कि हम बिचवीड भी कहते हैं। तो Striga या भिचवीड इसका साइंटिफिक नेम है Striga एशियाटिका और Striga डेंसीफ्लोरा। दो टाइप का Striga बहुत कॉमन पाया जाता है सोरगम के फील्ड में, अदर सीरियल में भी, मेज में भी पाया जाता है, बाजरे में भी पाया जाता है। ये बहुत अधिक मात्रा में पौधे को नुकसान पहुंचाता है और चूँकि ये रूट पैरासाइट होता है तो इससे कई बार पौधे का जो न्यूट्रिशन मिलना चाहिए वो न्यूट्रिशन ये Striga सक कर लेता है, पर पौधे को न्यूट्रिशन की डिफिशियंसी हो जाती है। लगभग पंद्रह से बीस परसेंट जो यील्ड का नुकसान होता है वो इसी Striga डिसीज Striga के द्वारा होता है। इसके सिम्टम में हम देखते हैं कि सोरगम का जब क्रॉप लगा हुआ रहता है तो सोरगम से एक स्टिमुलेंट निकलता है उसकी रूट, सोरगम की रूट से, जो Striga के जर्मिनेशन को बढ़ाता है या फिर Striga के जर्मिनेशन के लिए ज़रूरी होता है। यदि सोरगम का प्लांट स्टिमुलेंट नहीं सिक्रेट करेगा तो Striga का जर्मिनेशन नहीं होगा। So root exudate of sorghum stimulate the seed of the parasite to germinate and the parasite then slowly attach to the uh, root of the host by haustoria and grow below the soil surface and produce underground stem and roots for about one to two month. इसका मतलब है कि जब इसका Striga का जर्मिनेशन हो जाता है तो धीरे धीरे ये रूट पे अटैक करता है, वहाँ से न्यूट्रिशन सक करता है with the help of haustoria. Haustoria आप लोग फंगस में भी पढ़े होंगे कि न्यूट्रिशनल सक कर, न्यूट्रिशन सक करने के लिए फंगस भी हास्टोरिया बनाता है। उसी तरीके से Striga भी हास्टोरिया बनाता है और इस सॉइल की इस सरफेस के नीचे जर्मिनेट होता है वहाँ पे। इसके बाद एक दो महीने में बड़ा होकर लगभग चौदह से पंद्रह सेंटीमीटर का पौधा हो जाता है। इसके अलावा जो पैरासाइट होता है वो ज़्यादा फास्टर ग्रो करता है as compare to host plant. और जब सीवियर इन्फेक्शन होता है उसमें येलोइंग और विल्टिंग होस्ट में आ जाता है। इसके अलावा कई बार पौधे में स्टंटिंग भी आ जाता है और पौधे में सीड सेटिंग से पहले ही पौधा मर जाता है यदि इन्फेक्शन अर्ली स्टेज में हो जाता है तो। इसके अलावा जो Striga, यदि Striga एशियाटिका से यदि इन्फेक्शन है तो ज़्यादा मात्रा में नुकसान पहुंचाता है as compare to Striga Striga densiflora. तो इसमें फोटोग्राफ में आपको दिख रहा होगा कि Striga सोरगम की जो प्लांट है उसके चारों तरफ Striga का रूट पैरासाइट है और उसमें रेड या पिंक या फिर वाइट कलर के फ्लावर बनते हैं। तो जो Striga asiatica होता है वो पिंक कलर का फ्लावर बनाता है, जबकि Striga densiflora white colour का फ्लावर बनाता है। इस, इसकी इटियोलॉजी में हम देखते हैं कि इटियोलॉजी में ए पार्शियल रूट पैरासाइट होता है जैसा कि हमने बताया, और मेनली रेनफेड सोरगम में उगता है। ए, इसका जो होता है स्मॉल प्लांट होता है, इसमें ब्राइट ग्रीन कलर की लीफ होती है और ये पंद्रह से तीस सेंटीमीटर सॉइल के ऊपर लंबा होता है, इसका हाइट होता है और ये हमेशा क्लस्टर के रूप में रहता है कि 10 से 20 जो Striga प्लांट होते हैं वो एक ही सोरगम के चारों तरफ रहते हैं, जैसा कि आपको इस फोटोग्राफ में दिख रहा होगा कि एक फोटो सोरगम के प्लांट के चारों तरफ बहुत सारा Striga का पौधा है। जो Striga asiatica होता है वो पिंक कलर का फ्लावर बनाता है, जबकि Striga Striga densiflora वो वाइट कलर का फ्लावर बनाता है। Then Striga, इसके अलावा इसमें बहुत सारा छोटा छोटा सीड बनता है जो कि सॉइल में बहुत लंबे समय तक सर्वाइव करता है, लगभग पंद्रह से बीस साल तक इसका सीड Striga का जरा पड़ा रहता है। जब उसमें फेवरेबल कंडीशन आती है और सोरगम का क्रॉप उगाते हैं तो उसको ही इन्फेक्ट कर देता है। Then in disease cycle में यदि यदि होस्ट एब्सेंट है उस टाइम पे जो सीड रहता है वो बहुत लंबे समय तक सॉइल में वाइबल रहता है, वो ज़िंदा रहता है। और सीड जर्मिनेशन तभी होता है जब वो Striga सोरगम का रूट कुछ एक्जुडेट निकालता है, स्टिमुलेंट निकालता है, तभी Striga का सीड जर्मिनेट होता है। जर्मिनेशन के बाद वो सॉइल के ऊपर रहता है, उसके जर्मिनेशन के लिए टेम्परेचर 35 डिग्री सेंटीग्रेड और सॉइल मॉइस्चर तीस परसेंट होना चाहिए, तभी Striga का इन्फेक्शन होता है। Then in management part यदि हम हैंड वीडिंग करके Striga parasite को हम फ्लावरिंग से पहले ही रिमूव कर देते हैं तो उस पर फ्रूट्स नहीं लग पाते, सीड नहीं लग पाते और उस पर फील्ड में Striga का जो इन सीड होता है वो बहुत कम हो जाता है। Then यदि हम हम काउ पी, ग्राउंडनट या सनफ्लावर से क्रॉस क्रॉप रोटेशन अपनाते हैं तब भी Striga manage हो जाती है। इसके अलावा हम इथरेल को हम यदि हम Striga इथरेल को हम फील्ड पे छिड़क देते हैं तो Striga के जर्मिनेशन को ये प्रमोट करता है और Striga जर्मिनेट हो जाता है ऑफ सीजन में ही। और चूँकि Striga जर्मिनेट होगा तो इसलिए जो सॉइल में सीड पड़े हुए रहते हैं Striga के वो नहीं रह, रह पाते और जो नेक्स्ट क्रॉप होती है सोरगम की वो Striga फ्री हो जाती है। यदि हम फर्नोक्जोन एक जो कि sodium salt of two four D होता है या एग्रोजोम जो कि एम सी पी ए होता है, एक हर्बिसाइड है, यदि हम इसको स्प्रे करते हैं at rate of four fifty to five gram per five hundred litre, then यदि हम पैराकॉट को भी एक, एक के जी पर हेक्टेयर स्प्रे करते हैं तब भी Striga कंट्रोल हो जाता है। यदि हम वन परसेंट टेट्राक्लोरो डाईमेथाइल फेनॉक्सी एसिटेट को हम स्प्रे करते हैं तो इससे भी Striga तुरंत मर जाता है। तो Striga का मैनेजमेंट है। तो आज हमने टू दो पढ़े, Downey mildew और Striga. इसमें आपको कोई दिक्कत होती है आप हमसे पूछ सकते हैं। इसके बाद हम आप लोगों को एक्सरसाइज देंगे, आप लोग सोरगम के फील्ड पे जाइए और Striga और Downey mildew का सिम्टम कलेक्ट कर लिए और हर्बेरियम फाइल बनाइए। जब कभी आप लोग लैब कंडीशन में आएंगे उस टाइम पे हम आपको स्लाइड प्रिपरेशन बताएंगे और कैसे आप लोग को Downey mildew pathogen isolate करोगे उसको भी मैं बताऊंगा। इसके अलावा मैंने ये भी बताया कि on the basis of symptom आप फील्ड पे कैसे आइडेंटिफाई करोगे कि ये डिसीज है। Then what are the different learning outcome of the today lecture. तो आज हमने दो डिसीज पढ़ी सोरगम की, पहला है Downey mildew जो जिसको कि हम लीफ श्रेडिंग डिसीज भी कहते हैं। इसके अलावा हम फेनोरोगैमिक पैरासाइट पढ़ा जिसमें कि पार्शियल रूट पैरासाइट Striga के बारे में पढ़ा। इनके बारे में हम पूरा इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या होता है, सिम्टम क्या रहते हैं, फेवरेबल कंडीशन क्या है, पैथोजन कैरेक्टरिस्टिक क्या है, then management क्या है, ये सारा हमने बता दिया। इसके अलावा हमने ये भी बताया कि आप फील्ड में जाके on the basis of symptom कैसे पहचानेंगे कि ये कौन सा डिसीज है। तो आज के लेक्चर के लर्निंग आउटकम है। Then what are the different research scope of the today lecture. तो रिसर्च स्कोप में सबसे पहले to develop eco friendly management practice, इसमें आप लोग ट्राइकोडर्मा और स्यूडोमोनास का बेस्ट स्ट्रेन सेलेक्ट करिए जो फंगल और बैक्टीरियल पैथोजन को अच्छे से कंट्रोल करे। Then to identify the various isolate of the pathogen, इसमें आप लोग surveying and screening of the sorghum diseases in the Chambal region near the Gwalior district, इसमें आप लोग अलग अलग जगह से सैंपल कलेक्ट करिए और लैब में लाके आइसोलेट करिए और देखिए कि which isolate is most virulent as compare to other isolate. दूसरे आइसोलेट की की अपेक्षा कौन सा आइसोलेट बहुत ज़्यादा मात्रा में डिसीज उत्पन्न कर रहा है। Then आप लोग को on the basis of poison food technique, poison food technique के द्वारा बेस्ट बोटेनिकल एक्सट्रैक्ट सेलेक्ट करना है जो पैथोजन को अच्छे से कंट्रोल कर रहा हो, किल कर रहा हो। Then ये रेफरेंस है जहाँ से हमने प्रेजेंटेशन बनाया है। आप कोई और स्टडी करनी है सोरगम डिसीज के बारे में तो आप ये बुक रिफर कर सकते हैं, आप आई सी आर इसको उसको भी सर्च कर सकते हैं।
तो आज हमने दो डिसीज पढ़ी, डाउनी मिल्ड्यू और Striga. यदि वीडियो देखने के बाद आपको कोई भी कन्फ्यूजन आता है तो आप हमसे डायरेक्ट पूछ सकते हैं, या आप लोग अपना क्वेश्चन वेबिनार क्लास में भी पूछ सकते हैं। इसी के साथ हम आज का लेक्चर यहीं पर समाप्त करते हैं। हमारा लेक्चर सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Best of luck.